हेलो, इस वीडियो में आज हम सीखेंगे कि JavaScript में Control statement, इसकी डेफिनेशन क्या है और Control statement कितने प्रकार का होता है, इसके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे जानेंगे Control statement, इसकी डेफिनेशन क्या है। तो इसकी डेफिनेशन है, JavaScript control statement का प्रयोग किसी भी प्रोग्राम को कंट्रोल करने के लिए किया जाता है। किसी भी प्रोग्राम फ्लो में किस स्टेटमेंट को किस कंडीशन के आधार पर एग्जीक्यूट करना है अथवा कितनी बार एग्जीक्यूट करना है, ये कार्य Control statement द्वारा किया जाता है। तो ये इसकी डेफिनेशन है। JavaScript पर दो प्रकार के control structure होते हैं। तो सबसे पहला जो है वो है डिसीजन स्ट्रक्चर और सिलेक्शन स्टेटमेंट। तो इसके भी आगे टाइप्स हैं, इनको हम यहाँ पे करेंगे। जैसे ये फर्स्ट है इफ़ स्टेटमेंट, सेकंड है इफ़ एल्स स्टेटमेंट, थर्ड है इफ़ एल्स इफ़ स्टेटमेंट और फोर्थ है स्विच स्टेटमेंट। तो ये जो टाइप्स हैं ये डिसीजन स्ट्रक्चर और सिलेक्शन स्टेटमेंट की टाइप्स है। इसके बाद सेकंड टाइप है लूपिंग स्ट्रक्चर। तो लूपिंग स्ट्रक्चर इसके भी आगे टाइप्स है। यहाँ पे फर्स्ट है फॉर लूप, सेकंड है वाइल लूप, थर्ड है डू वाइल लूप। तो ये लूपिंग स्ट्रक्चर की टाइप्स हैं। तो इन सभी टाइप्स को हम अगली वीडियो में एक एक करके सीखेंगे। तो इस वीडियो में हमने JavaScript में control structure, इसकी डेफिनेशन क्या होती है और JavaScript में control structure कितने प्रकार का होता है, इसके बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। धन्यवाद।